दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Vivo Y100 और भाई साहब इसकी डिजाइनिंग आप देखोगे ना काफ़ी ज़्यादा एंड यूनिक एंड काफ़ी ज़्यादा अलग है, आप देख सकते हो। और दोस्तों क्या आपको पता है इसकी जितनी अच्छी डिजाइनिंग है ना उससे कई गुना ज़्यादा इसके अंदर आपको Hidden Features मिलते हैं। तो यार दोस्तों आप ये मोबाइल फ़ोन खरीद चुके हो या फिर खरीदने की सोच भी रहे हो ना, तो यार ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो सकती है, क्योंकि जो मैं बताने वाला हूं ना उसको जानकर आपका जो मोबाइल का चलाने का तरीका है पूरा चेंज हो जाएगा और काफ़ी मज़ा आएगा जब भी आप मोबाइल को चलाओगे। तो सबसे पहले मैं हिडन फीचर की तरफ आपको लेकर चलता हूं जो कि आपके मोबाइल के लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। उसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे देखिए डायनेमिक इफेक्ट्स का ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ पर जाएंगे सबसे ऊपर एम्बिशन लाइट के ऊपर, अब इसको ऑन कर लेना है, ठीक है ना। अब जैसे हमने इसको ऑन किया तो आपके पास जब भी कोई कॉल आएगी ना तो ये देखिए कुछ इस तरह की लाइट शो होने लग जाएगी जो कि काफ़ी यहाँ पे तगड़ी देखने को मिल जाती है। और लाइट का आप कलर भी चेंज कर सकते हो, देखिए जैसी भी लाइट आपको करानी है वैसी लाइट, यानी कि जब भी आपके पास कोई कॉल आएगी तो कुछ इस तरह की लाइट आपके शो होने लग जाएगी। और यहाँ पे अगर आपके पास कोई नोटिफिकेशन भी आएगा ना तो भी यहाँ पर देखिए लाइट आपको शो हो जाएगी। जो भी आप यहाँ पे लाइट करना चाहते हो उसका कलर आप चेंज कर सकते हो, ग्रीन कलर, जो भी कलर आपका फेवरेट है वो यहाँ पे चूज कर सकते हो। और कितना दिखाना है कितना नहीं दिखाना है, कितनी दूरी में दिखाना है वो भी आप पूरा यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे जैसे ही बैक लेके चलता हूँ तो यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन है, यानी कि ये कौन कौन से ऐप के, यानी कि कौन से ऐप के अंदर मैसेज आएगा तब ये लाइट शो होगी। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो कि जिस भी ऐप के अंदर आपकी ये मतलब लाइट दिखानी है उसको यहाँ पे ऑन कर लेना है। जैसे कि मैंने स्नैपचैट के अंदर कर रखा है तो स्नैपचैट के अंदर कोई भी मैसेज आएगा तो कुछ इस तरह की लाइट आएगी। तो यहाँ पे आप अपनी नोटिफिकेशन के ऊपर ऑन कर सकते हो और यहाँ पे काफी अच्छी लाइट वगैरह देख सकते हो। और दोस्तों यहीं पर डायनेमिक इफेक्ट्स के अंदर ही आपको फिंगरप्रिंट आइकन एनिमेशन, यानी कि जो भी आपका फिंगरप्रिंट आइकन एनिमेशन है, क्योंकि आपको पता होगा इसके अंदर डिस्प्ले के अंदर आपको फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे देखिए काफी अच्छे अच्छे शेप देखने को मिल जाते हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है। देखिए ये वाला काफी यूनिक है, जो भी अच्छा लगता है वो अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर बैक जाओगे तो फिंगरप्रिंट रिकॉग्नाइजेशन, यानी कि जब आप फिंगरप्रिंट लगाते हो तो वो रिकॉग्नाइज होता है ना, तो यहाँ पे कुछ इस तरह से आता है, तो आप उसको भी यहाँ पे चेंज कर सकते हो। देखिए ये वाला काफी तगड़ा लगता है, तो जो भी आपका फेवरेट है वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। और जैसे ही आप बैक जाओगे तो यहाँ पर दिखाता हूँ मैं, देखिए फेस रिकॉग्नाइजेशन, यानी कि जब भी आप फेस अनलॉक करते हो तो यार यहाँ पे लॉक यहाँ पे शो होता है। तो यार आपको पता होगा यार पहले से ही पूरी जिंदगी लॉक हो रखी है और यहाँ पे लॉक वगैरह शो होते हैं तो इतना अच्छा नहीं लगता है। तो आप चाहते हो कि यार स्माइल कर ले ताकि यहाँ पे आपका जो मूड है फ्रेश हो जाए, तो यहाँ पे स्माइल कर सकते हो या फिर आप जो भी करना चाहो वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों जैसे ही मैं आपको बैक लेके जाता हूँ तो यहाँ पे चार्जिंग एनिमेशन भी काफ़ी अच्छे अच्छे देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि ये कर लीजिए या फिर ये कर लेते हैं, ये कर लीजिए, जो भी आपको अच्छा लगता है वो चार्जिंग एनिमेशन आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और जैसे आप बैक जाओगे तो यहाँ पे यूज भी, यानी कि जब आप कभी पेन ड्राइव वगैरह लगाते हो तो यहाँ पे कुछ इस तरह का शो होता है, ठीक है ना। तो आप चाहते हो कि नीचे आग जले तो भाई साहब आग भी जला सकते हो, तो ये भी यहाँ से इजीली अप्लाई कर सकते हो। और अगर बैक जाओगे तो यहाँ पे सबसे नीचे स्क्रीन ऑन ऑफ एनिमेशन का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो ये देखिए जब भी आप स्क्रीन को ऑन या ऑफ करते हो ना तो एकदम सिंपल सा होता है। तो यहाँ पे मैं इसके ऊपर अप्लाई करके दिखाता हूँ।
ये देखिए, ये देखिए इसके ऊपर देखिए काफ़ी मज़ा आता है जब भी आप स्क्रीन को ऑफ या ऑन करोगे। और ये वाला भी काफ़ी अच्छा है देखिए, तो अपनी मर्जी से आप अप्लाई कर सकते हो जो भी आपको अच्छा लगता है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने देखा होगा यार, हम जैसे स्नैपचैट वगैरह के अंदर या फिर इंस्टाग्राम वगैरह के अंदर वीडियो कॉल करते हैं तो वहाँ पे काफ़ी गोरे चिट्टे दिख सकते हैं क्योंकि वहाँ पर फिल्टर्स का ऑप्शन मिल जाता है। पर अगर आप यहाँ से डायरेक्ट कॉल करना चाहते हो या फिर व्हाट्सएप पर कॉल करते हो तो आप अगले वाले को कैसे गोरा चिट्टा दिख सकते हो, तो दोस्तों ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन मिल जाता है। तो इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे जाओगे तो ये देखिए यहाँ पे शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिल जाएगा। और यहाँ पे देखिए face beauty for video call. अब जैसे इसको जैसे मैं कोई अभी इसके ऊपर कर लेता हूँ, ठीक है। तो अब इसके ऊपर आप जब भी कॉल करोगे तो भाई काफ़ी अगले वाले को गोरे चिट्टे दिखोगे। और अभी मेरे पास व्हाट्सअप वगैरह है नहीं, तो आप इनमें से कोई सा भी ऐप डाउनलोड कर सकते हो और भाई साहब वहाँ पर आप काफ़ी ब्यूटीफुल लग सकते हो। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा आपके लिए यूजफुल हो सकता है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आप इधर करते हो तो यहाँ पर गूगल ओपन हो जाता है और कभी कभी यहाँ पर काफ़ी अच्छी मतलब बुरी तस्वीरें कह सकते हैं हम, कुछ भी यहाँ पे शो हो जाता है। तो आप चाहते हो कि यार मुझे यहाँ पर गूगल ओपन नहीं होना चाहिए, मुझे अगर सर्च करना होगा तो मैं यहाँ से ही सर्च कर लूँगा। तो इसको आप कैसे हाइड कर सकते हो, इसके लिए आपको स्क्रीन के ऊपर इसे टैप करके रखना है, होम सेटिंग्स के अंदर जाना है, गूगल यहाँ पे डिस्कवर दिख रहा होगा, इसको ऑफ कर दीजिए। अब मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए अब यहाँ पे हाइड हो चुका है। तो कुछ इस तरह से आप इसको हाइड भी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आप ऊपर, ऊपर बैटरी के परसेंटेज वगैरह दिखाना चाहते हो या फिर इंटरनेट की जो स्पीड है उसको शो कराना चाहते हो कि कितनी एमबी पर सेकंड आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है वो चल रहा है। या फिर दोस्तों आपको पता होगा आपके मोबाइल के अंदर 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिलता है जो कि आपके मोबाइल को काफी ज्यादा स्पीड से चलाता है। तो वो नाइनटी हर्ट्ज सिक्सटी हर्ट्ज आप कैसे कर सकते हो और इसके अंदर क्या फर्क है वो पूरी डिटेल में आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग के अंदर और यहाँ पे देखिए डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस। अब यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आई प्रोटेक्शन दिख रहा होगा यहाँ पर, इसको दोस्तों जरूर ऑन करना जब भी आप यहाँ पे बुक्स वगैरह पढ़ रहे हो मोबाइल के अंदर या फिर आप चैटिंग ज़्यादा करते हो तो इसको जरूर ऑन रखिए, इससे आपकी जो आंखें हैं वो ख़राब नहीं होती है। और यहाँ पे डार्क थीम का भी ऑप्शन मिल जाता है दोस्तों। इससे क्या होगा, जैसे कि आप नाइट में मोबाइल को ज़्यादा यूज़ करते हो तो डार्क थीम को ऑन कर लीजिए, इससे मतलब आपका मोबाइल पूरा ब्लैक हो जाएगा और जो बैटरी है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा बचेगी, इतनी ज़्यादा ड्रेन नहीं होगी। और ये आप ऑटोमेटिक भी कर सकते हो, यानी कि सुबह होते ही आपके जो यहाँ पे लाइट मोड हो जाएगा और रात होते ही आपके डार्क मोड हो जाएगा, तो ये आप ऑटोमेटिक भी कर सकते हो। और जैसे नीचे जाओगे स्क्रीन कलर्स का ऑप्शन मिल जाता है, जो आपकी स्क्रीन है ना इसके आप कलर चेंज कर सकते हो, जैसे कि परो ये देखिए ब्राइट कर सकते हो, अलग अलग कलर आपको देखने को मिल जाते हैं। और जैसे नीचे जाओगे फॉन्ट एंड डिस्प्ले साइज का ऑप्शन मिल जाता है, जो आपकी फॉन्ट है उसको आप साइज बढ़ा सकते हो। देखिए जो भी आप जितनी भी साइज बढ़ाना चाहते हो बढ़ा सकते हो। और जो डिस्प्ले की साइज है उसको भी आप बड़ी या छोटी कर सकते हो, तो आप अपनी मर्जी से इनको रख सकते हो जो भी आपको अच्छा लगता है। और यहाँ पे फॉन्ट स्टाइल है दोस्तों, आपकी जो लिखा हुआ रहता है जो कुछ भी, उसको यहाँ पर आप स्टाइल के अंदर मतलब अलग अलग स्टाइल चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे अभी मेरे पास इंटरनेट है नहीं, तो आप यहाँ पे इंटरनेट डाउनलोड मोर के अंदर जाकर आप डाउनलोड करके काफ़ी अच्छी अच्छी फॉन्ट्स कर सकते हो। तो फाइनली यहाँ पे नीचे देखिए स्क्रीन रिफ्रेश रेट्स, अब यहाँ पे देखिए मैंने स्मार्ट स्विच कर रखा है, मतलब ऑटोमेटिक हो जाती है। पर आप 90 एच भी करते हो दोस्तों आपका मोबाइल काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चलता है। ये कब काम आता है, जब आप कोई ज़रूरी काम कर रहे हो या फिर आप कोई गेमिंग वगैरह करते हो तो आपको 90 एच पे रखना चाहिए, नहीं तो आपको 60 एच पे रखना चाहिए, क्योंकि 90 एच पे दोस्तों बैटरी जो है वो थोड़ी ड्रेन ज़्यादा होती है, काफ़ी जल्दी से चार्ज जाती है आपकी बैटरी, तो इसलिए आपको सिक्सटी एच पे रखना चाहिए अगर आप नॉर्मल यूज़ करते हो। और दोस्तों यहाँ पे जैसे आप बैक जाओगे ना तो यहाँ पर देखिए स्टेटस बार का ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ पे बैटरी परसेंटेज के ऊपर ऑन करेंगे, ये देखिए ऊपर बैटरी के जो परसेंटेज है वो शो होने लग चुके हैं। और यहीं पर जैसे कि मैं display real time network speed करता हूँ तो ये देखिए आपकी जो इंटरनेट की स्पीड है वो भी शो होने लग जाएगी ऊपर, अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्शन है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आप चाहते हो कि मुझे एक साथ में दो ऐप्स को यूज़ करना है, यानी कि आप चाहते हो कि यार मुझे यूट्यूब पर वीडियोज़ भी देखनी है और साथ में व्हाट्सअप वगैरह पर चैटिंग भी करनी है, तो आप कैसे कर सकते हो। जैसे कि मैं यूट्यूब ओपन करता हूँ, एग्जाम्पल के लिए आपको बताता हूँ, थ्री फिंगर्स ऐसे नीचे लेके जाना है। अब जैसे कि मैं मैसेजेस को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है ना, तो यहाँ पे यूट्यूब तो ऊपर चलता ही रहेगा और नीचे यहाँ पे मैसेजेस भी आप कर सकते हो। देखिए तो एक साथ में आप दोनों ऐप को चला सकते हो। तो दोस्तों ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है अगर आप एक साथ में दो ऐप्स को चलाना चाहते हो तो यार इसके लिए वीडियो को लाइक तो बनता ही है। चलिए दोस्तों मैं आपको और भी मजेदार यहाँ पे चीजें बताता हूँ। जैसे कि हम सेटिंग्स के अंदर चलते हैं तो यहाँ पर देखिए लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर। अब यहाँ पे जैसे कि वॉलपेपर मिल जाएंगे आपको, काफ़ी अच्छे अच्छे वॉलपेपर्स देखने को मिल जाते हैं। और डाउनलोड मोर के ऊपर जाकर आप और भी डाउनलोड कर सकते हो अच्छे अच्छे वॉलपेपर। और लाइव वॉलपेपर करना चाहते हो तो लाइव वॉलपेपर का भी ऑप्शन मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ पे थीम्स का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे अच्छी खासी थीम्स भी डाउनलोड कर सकते हो। पर जो मैं बताने वाला हूँ उसके लिए देखिए ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, इसको ऑन कर लेना है। और यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छी अच्छी क्लॉक्स मिल जाती है भाई साहब, आप देख सकते हो यहाँ पर जो भी क्लॉक आपको करनी है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो देखिए, या फिर आपको ये करना है तो मैं ये करके दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए मैं अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है ना, इसको यहाँ पे इजीली अप्लाई कर देना है, ये अप्लाई हो चुका है। तो अब आपकी जो स्क्रीन है ऑफ रहेगी, फिर भी यहाँ पर आपके कुछ इस तरह से यहाँ पे शो होगा, यहाँ पे टाइम वगैरह। तो यार काफ़ी अच्छा लगता है, ऐसे आप अपनी मर्जी से यहाँ पे रख सकते हो। यहाँ पे जो भी क्लॉक आपको अच्छे लगते हैं देखिए काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं वो यहाँ पे कर सकते हो। सी ऑल के ऊपर जाकर और भी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को भी आप ऑन कर सकते हो अगर आपको अच्छा लगता है। और always on display for new notification, मतलब जब भी आपके पास कोई नोटिफिकेशन आएगा तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो है वो यहाँ पे शो होने लग जाएगी। और नोटिफिकेशन आपको कौन कौन से चाहिए, जैसे कि phone, messages, Facebook, Snapchat, Gmail, जो भी आपको नोटिफिकेशन चाहिए वो यहाँ पे ऑन कर दीजिए, ताकि यहाँ पे नीचे शो हो जाएंगे कि इन इन चीज़ों के आपके पास नोटिफिकेशन आए हुए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे लॉक स्क्रीन वॉलपेपर के अंदर आपको मिल जाएगा लॉक स्क्रीन सेटिंग्स। यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको बहुत ही फायदे के लिए बताता हूँ, जैसे कि add text on lock screen. अब यहाँ पे दोस्तों आप कुछ भी लिखोगे वो लॉक स्क्रीन के ऊपर शो हो जाएगा, जैसे कि आप अपना नाम, नंबर जो भी लिखना चाहते हो। पर मैं आपको एग्जांपल के लिए दिखाता हूँ, जैसे कि मैं लिख देता हूँ सब्सक्राइब, क्योंकि आप सब्सक्राइब करना भूल जाते हो तो आपको बार बार याद दिलाना पड़ता है। तो ये देखिए यहाँ पर आपको शो हो रहा होगा सब्सक्राइब। तो दोस्तों यहाँ पे एक यूजफुल चीज़ बताऊँ आपको, वो ये है कि जैसे कि आप अपने दोस्त या किसी फैमिली मेंबर के नंबर लिख दीजिए, ताकि आपका बाई चांस मोबाइल गुम हो जाए और आपके मोबाइल के लॉक लगा हुआ रहेगा तो कोई अच्छा इंसान होगा तो वो आपको कॉल करके बता देगा कि भाई आपका मोबाइल हमारे पास है, क्योंकि उसको लॉक तो खोल नहीं पाएगा तो उसको पता नहीं, पता नहीं चलेगा। तो आप यहाँ पे दूसरों के नंबर लिख सकते हो ताकि वो आपको कॉल करके बता दे। तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो सकता है, आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आपको लगता है यार आपके मोबाइल की आवाज़ कम है, आपने आवाज़ को पूरी बढ़ा रखा है फिर भी आपके मोबाइल की आवाज़ कम है, मुझे और भी तेज़ आवाज़ चाहिए, तो भाई साहब ये इसके लिए मैं आपको काफ़ी अच्छी चीज़ बता दूं। जैसे कि आपको सेटिंग्स के अंदर है तो यहाँ पे देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, सबसे नीचे जाना है, साउंड क्वालिटी पे जाना है और ये दो नंबर इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ईयर कस्टमाइज के ऊपर क्लिक करना है, इसको ऑन कर लेना है।
अब यहाँ पे देखिए अंडर थर्टी ईयर ओल्ड है, आपको अबाउट सिक्सटी ईयर ओल्ड कर लेना है। अब इससे क्या होगा दोस्तों, जैसे कि आपके मोबाइल को लगेगा कि आपकी जो मतलब उम्र है वो साठ साल के ऊपर है, तो यार ये आपको काफ़ी अच्छी यहाँ पे आवाज़ देगा। अगर आप म्यूजिक सुनते हो या फिर कॉल करते हो तो काफ़ी लाउडली यहाँ पर सुनाई देगा। तो यार ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो सकता है अगर आपको लगता है कि आपके मोबाइल की आवाज़ कम है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको काफ़ी तगड़ी चीज़ बताता हूँ। जैसे कि आपके ऊपर कोई भी नोटिफिकेशंस आते हैं तो उनको आप क्लियर कर देते हो तो वो क्लियर हो जाते हैं, पर आप चाहते हो कि यार वो क्लियर नहीं होने चाहिए, यानी कि क्लियर तो हो जाए यहाँ से, पर मेरे पास पूरी हिस्ट्री मौजूद रहनी चाहिए कि किसका मैसेज कब आया था और किसने मैसेज किया था, स्नैपचैट या कहीं से भी इंस्टाग्राम वगैरह। तो इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और नोटिफिकेशंस के अंदर जाना है और यहाँ पे देखिए नीचे नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन मिल जाता है, इसको ऑन करना है। अब एक बार जैसे आपने इसको ऑन कर लिया, जैसे कि आप बाहर जा सकते हो। अभी देखिए मैं क्लियर करके एग्जांपल के लिए दिखा देता हूँ, ये मैंने क्लियर कर दिया, ठीक है ना। अब आपको बार बार वहां जाने की जरूरत नहीं है, आपको सिंपली हिस्ट्री के ऊपर क्लिक करना है और ये देखिए हमने जो क्लियर किया था वो यहाँ पर शो हो जाएगा। तो दोस्तों यार ये काफी अच्छा ऑप्शन आपको मिल जाता है। आप कुछ भी क्लियर करते हो एक साल के बाद भी आप आकर यहाँ पे देखोगे ना कि यार मैंने क्या क्लियर किया था, कोई गलती से कुछ चीजें हो तो नहीं, तो फ्यूचर के लिए आपके बहुत काम आ सकता है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, आपने देखा होगा काफी लोग ऐसे डबल टैप करते हैं तो उनके इसके मोबाइल जो है ऑफ हो जाता है, डबल टैप करते हैं उनका मोबाइल ऑन हो जाता है। तो ये आपके मोबाइल के अंदर कैसे हो सकता है, इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे देखिए आपको मिल जाएगा शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी और यहाँ पर आपको मिल जाएगा स्मार्ट मोशन और यहाँ पे स्क्रीन ऑन ऑफ और यहाँ पे इन तीनों को ऑन कर लेना है। अब ये तो डबल टैप टू वेक और double tap to turn off है, पर ये रेस टू वेक क्या है उसके लिए मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि आप डबल टैप करेंगे स्क्रीन ऑफ हो चुकी है, डबल टैप करेंगे स्क्रीन ऑन हो जाएगी। पर जो मैंने रेस टू वेक आपको यहाँ पे ऑन कराया उसका मतलब ये है दोस्तों, जैसे कि आपका मोबाइल पड़ा है, आपको कुछ नहीं करना, सिंपली अपने मोबाइल को ऐसे उठाना है और आपकी जो स्क्रीन है ऑन हो जाएगी। तो यार ये भी काफी अच्छा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको कुछ स्क्रीनशॉट से रिलेटेड बता देता हूं। जैसे कि आप यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर जाओगे तो यहाँ पे पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। पर मैं एक तरीका और बताता हूँ, जैसे कि आप यहाँ से थ्री फिंगर्स ऐसे करोगे तो आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये देखिए। और यहाँ पे आप लॉन्ग स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये चीज़ खास है इसके अंदर। जैसे कि आपको एक लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेना है, लंबा स्क्रीनशॉट लेना है, तो ये देखिए आप एक लंबा स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। एक फोटो के अंदर ये देख सकते हो मैंने इतना लंबा स्क्रीनशॉट ले लिया है। तो आप यहाँ पे इसका भी आप फायदा उठा सकते हो। स्क्रीनशॉट अगर आपको बड़ा लेना है तो कुछ इस तरह से आप एक बड़ा स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि नीचे जो बटन है ना यार ये इतने अच्छे नहीं लग रहे मोबाइल के अंदर, तो आप एकदम आईफोन की तरह बनाना चाहते हो अपने मोबाइल को, तो इसके लिए आपको सेटिंग्स के अंदर आना है, सिस्टम के अंदर जाना है और सिस्टम नेविगेशन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए गेस्चर नेविगेशन कर लेना है। अब ये देखिए नीचे के बटन है ना हाइड हो चुके हैं। अब आप बैक वगैरह जाना चाहते हो, इधर से करोगे बैक चला जाएगा, इधर से करोगे बैक चला जाएगा, होम स्क्रीन पे जाना ऐसे करना है। रेसेंट ऐप्स देखने हैं तो कुछ इस तरह से करके रखोगे रेसेंट ऐप्स आ जाएंगे। तो यार यहाँ पर आप इनको यूज कर सकते हो और आपको बटन ही करने हैं तो फिर से बटन भी यहाँ पे कर सकते हो। और जैसे कि अभी बैक बटन लेफ्ट साइड के अंदर है, आप राइट हैंड हो तो यहाँ पे बैक बटन राइट हैंड के अंदर भी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों काफी लोग ये भी सवाल कर रहे थे कि भाई इस मोबाइल को ऑफ कैसे करूं, क्योंकि यहाँ पे इस पावर बटन को प्रेस करके रखते हैं तो कुछ इस तरह का ओपन हो जाता है। पर आप चाहते हो कि यार नहीं यार मुझे पावर बटन को मतलब प्रेस करूं तो ऑफ वाला बटन आ जाना चाहिए, बंद वाला। अगर आपको वैसे करना है तो वैसे भी मैं बताता हूं, पर अगर आप बंद करना चाहते हो तो पावर बटन और जो वॉल्यूम अप बटन है इनको ऐसे साथ में प्रेस करोगे तो आपको यहाँ पे ऑफ बंद चालू का ऑप्शन आ जाएगा। पर आप चाहते हो कि यार नहीं, मुझे पावर बटन को यहाँ पे प्रेस करके रखूँ तो ही बंद आ जाना चाहिए पहले के जैसे। तो उसके लिए आपको जाना है शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी के अंदर, यहाँ पे press and hold power button के ऊपर जाना है, इसके ऊपर जाना है और यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करना है। ओके कर दीजिए। अब मैं दिखाता हूँ आपको, देखिए ये देखिए अब बंद का ऑप्शन आ चुका है। तो वो अपनी मर्जी से आप रख सकते हो, आपको जो भी रखना है। और दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और बताता हूँ, यहाँ पे शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी के अंदर ही ये देखिए फ्लैश नोटिफिकेशन। दोस्तों इसका मतलब ये है कि जैसे आपके पास कोई कॉल आती है तो आपने देखा होगा दूसरों के मोबाइल के अंदर यहाँ पे जो पीछे की लाइट है ना, ये शो होने लग जाती है जब भी उनके पास कॉल आती है, तो आप इसको ऑन कर सकते हो। अब आपके पास भी जब भी कोई कॉल आएगी तो पीछे की जो फ्लैश लाइट है वो ऑटोमेटिक ऑन ऑफ होने लग जाएगी। तो यार इसको भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो ऑन या ऑफ, अगर आपको अच्छा लगता है वो अपनी मर्जी से आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों मैं आपको एक मज़ेदार चीज़ बताता हूँ। जैसे कि आपका कोई दोस्त या आपके बच्चे मोबाइल मांग लेते हैं, पर आपको शक है कि यार कोई मेरी प्राइवेट चीज़ें ना देख ले, यूट्यूब वगैरह देख के कुछ और चीज़ें प्राइवेट चीज़ें ना देख ले, तो इसके लिए मैं आपको बहुत ही अच्छी ट्रिक बताता हूँ। जैसे कि हम सेटिंग्स के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर देखिए मैं नीचे लेके चलता हूँ और यहाँ पे नीचे जाना है, यहाँ पे सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ से आपको पता होगा आप screen lock, fingerprint, face lock यहाँ से लगा सकते हो, पर जो मैं बताने वाला हूँ उसके लिए आपको नीचे जाना है, ऐप पिनिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, इसको ऑन कर लेना है, ठीक है ना। अब जैसे मैंने इसको ऑन किया, आपको क्या करना है, जैसे कि किसी ने कॉल के लिए मांगा है तो यहाँ पे कॉल के ऊपर जाइए और जैसे कि रिसेंट ऐप्स है इसके ऊपर जाइए और इसके ऊपर ऐसे प्रेस करके रखिए। अब यहाँ पे देखिए पिन का ऑप्शन मिल जाएगा, इसको पिन कर दीजिए। अब दोस्तों ये पिन हो चुका है, अब आप बैक वगैरह नहीं जा सकते। देखिए किसी भी बटन को प्रेस कर लीजिए, आप बैक नहीं जा सकते, इसको जितना चलाना है चला सकते हो। अब अगर आपको बैक जाना है तो ये जो बैक बटन है और जो रिसेंट ऐप्स वाला बटन है, इन दोनों को ऐसे साथ में प्रेस कर रखोगे तो आपका जो ऐप एंड पिन हो जाएगा। अब आप बाहर जा सकते हो। तो आप सोच रहे होंगे कि यार ऐसे तो कोई भी समझदार होगा वो बाहर चला जाएगा, पर दोस्तों ऐसा नहीं है। ये ऐसे यहाँ पे अगर आप लॉक भी लगा सकते हो, देखिए आपको पासवर्ड लगाना है, पिन लगाना है, पैटर्न लगाना है, जो भी लॉक लगाना चाहते हो वो लॉक लगा सकते हो। और जब तक अगला वाला इस लॉक को नहीं खोलेगा, यानी कि लॉक तो आपको भी पता होगा, तो तब तक आप इस लॉक को नहीं खोलोगे तब तक अगला वाला अनपिन नहीं कर पाएगा। तो यार दोस्तों ये भी आपके लिए फीचर बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो सकता है, तो इसको भी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों यार वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, इसलिए मैं वीडियो को यहीं पर समाप्त करना चाहूँगा। पर आपका यहाँ पे Vivo Y100 से रिलेटेड कोई भी सवाल होना तो आप मुझे कमेंट या डिस्क्रिप्शन में, आप मेरे इंस्टाग्राम की लिंक मिल जाएगी, आप मुझे पूछ सकते हो। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी ना तो यार लाइक ज़रूर कर देना, और चैनल पर पहली बार आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही यूजफुल वीडियोस हमारे चैनल पर हर दिन लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं ऐसे किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।